Hello everyone, Dr. Paranjit here and welcome to Dr. Education. दोस्तों, कोरोना वाइरस के बारे में आपने न्यूस में सुना होगा और न्यूस और बाकी सारे ओनलाइन जगाओं पे पढ़ पढ़ के कई लोग एक्चुली इससे काफी जादा घवरा रहे हैं, डर रहे हैं, इसलिए बहुत सारे रिक्वेस्स आई हैं हमारे पास इस वाइरस के बारे में जानकारी पाने के लिए तो लेट मी टेल यू वाट इस कोरोना वाइरस और यहां अब जो नया आउट ब्रेक हुआ है, जो पहल रहा है दुनिया भर में वुहान से, चाइना से, क्या वो इंडिया में आपको, क्या वो दुनिया भर में कहीं फैलेगा, फैलेगा तो आपको करना क्या है बहुत सारे सवाल है लोगों के मन में और जवाब बहुत उल्टे सीधे आते हैं यह सब लोगों के कहता है कोई कहता है कोई कहता है चाइप से आया चाल है तो वअवगों के सब चाल है दुनिया की, तो वाट बासे है टूनिया कि वाइरस एक common वाइरस है यह कोई नया वाइरस नहीं है दुनिया में ऐसा Corona virus is a group of virus एक family है viruses की जो के जिनके उपर basically Corona का मतलब है crown तो जो भी virus है virus virus हमने देखे है virus का मतलब है एक DNA या RNA genetic material है एक genetic material का piece है जो के cover में covered है right this is a virus अब उस genetic material उस जीन उस DNA या उस RNA में exactly कैसा कैसे genes है उस पर डिपेंड करता है वह virus अंदर जाके आपके अंदर क्या करेगा वह virus जो भी genetic material है वह आपके अंदर जाता है कहीं से भी जाए चाहे blood से जाए जाए खांसी जाए यह हम इक coronavirus की बात नहीं हो रही जन्रल वाइरस की बात हो रही है वाइरस अंदर जाके आपके cells में जाके आपके cells के अंदर की DNA replication machine को hijack करके खुद cover replicate करता है और आपको भी मान करता है और जो भी उसकी property है वह property और जहां-जहां cell में गया वह उस cell को उस उस organs को खराब करता है जितना जल्दी वाइरस के अलग-अलग properties को पहचानेंगे उतना जल्दी ठीक कर सकेंगे वाइरस हुआ वैसी यह coronavirus coronavirus basically एक RNA virus है RNA के उपर RNA strand के उपर cover है और cover के उपर crown है crown मतलब उसके उपर बहुत सारे crown like spikes है चोटे-चोटे spikes है आपने फोटो देखी है मुझे पता है जो के उसके surface पे इसलिए उसको coronavirus तो ऐसे crown वाले जितने भी viruses हैं वो सारे coronavirus हो जाते हैं और यह इंसानों को जानवरों को दोनों को affect करते हैं और जाता तर लोग जो coronavirus है उससे affect हो चुके है आपको भी हो चुका है मुझे भी हो चुका है लिटरली जो common cold होता है वो भी coronavirus से है जो flu होता है common cold flu यह सारे coronaviruses ही है common cold virus flu virus is simple common cold respiratory upper mild to moderate upper respiratory tract infections होते हैं इनसे लेकिन कुछ viruses obviously चीज़े problem क्या आता है see इंसान का इंसान विक्सित हुए bacteria विक्सित हुए bacteria resistant होते गए तो viruses भी mutate होते गए viruses में भी mutation होता है थोड़ा फेर बदल होता है उनका structure उनकी property change होती वैसे ही कुछ corona viruses mutate होके थोड़े dangerous हो गए और वो जल्दी act करने लग गए तो जल्दी जल्दी respiratory सांस की नली में सांस के system को हावी होना शुरू होते हैं तो ऐसे viruses जो हैं आपको pneumonia कर सकत हैं आपको एकदम सांस में दिक्कत कर सकते हैं और यह आज नहीं हुए पहली बार नहीं आया है कि हाँ यह वहान में आया है डर नहीं यह पहले भी हो चुका है और यह उसी corona viruses के कुछ genetic कुछ replicated mutated versions होते हैं किसी एक नाएक उसके type के यह family है पूरी family है भग बड़ी राइट तो सारी के सारे खराब नहीं है कुछ बिचारे आपके मारे अंदर अल्डेटी जा चुके हैं बहुत सारे जा चुके हैं तो इसमें जो dangerous वाले से हैं वह dangerous वारे हैं आपके जो पहले SARS MERS Middle East respiratory syndrome वाली वाइरस है severe acute respiratory syndrome वाला SARS coronavirus है और अब SARS आया था 2002 में MERS आया जो 2000 पहले बीच में 2009 में आय चुका है और 2019 में आया है problem है क्योंकि नया replicated version है तब उसकी property हमें नहीं पता उसके उपर study चल रही है properties जानने की कि यह कितना खतरनाक है कितना नहीं और SARS और MERS यह दो अलग viruses हैं दो अलग बिमारिया हैं जो पहले outbreak कर चुकी हैं दुनिया में और कई सारी जाने जा चुकी हैं उसमें इसलिए अब जो तो है थोड़ा सा पहले से proactive होके CDC Center of Disease Control इसको contain करने के लिए वहाँ चाइना में contain करके रखा हुआ तो coronavirus यह है तो coronavirus तो फैलता भी उसी की तरह है coronavirus एक इनसान से दूसरे इनसान में फैल सकता है और काफी हग तक coronavirus जैसे कुछ जो study की गई कि यह आया कहां से कहां से पैदा हुआ तो यह animal origin का है और animals से close contact या animal को खाने से आपके अंदर आ सकता है लेकिन उस animal को जिसमें viruses हैं चि viruses या मर्ज सार जादा तर bats बैट या फिर इस virus जो अब आया है उसका origin snake पे देखा जा रहा है snake से पाया जा रहा है इसके chances जादा है अभी confirm नहीं हुआ है जो होगा लेकिन ultimately this coronavirus is also like a cold virus cold virus कैसे फेलता है खासी करने से चीपने से person to person contact से ना कसके यहां लगा दिया हाथ पे लगा दिया वहीं पर आपके दूसरे किसी ने लगा दिया उससे right touching कई बार आपके वाइरस आपके eyes hand washing साई से नहीं करा तो उससे फैल सकता है तो कौन रिस्क पे है सब को हो सकता है सब में जा सकता है असानी से फैल सकता है तो यह so many wrong questions wrong things हाँ यह जरूरी है कि आप अपने आपको देखो अगर आपको किसी भी प्रकार के upper respiratory यहने के ना कान गला उसके symptom खराब होने के symptom आ रहे है common cold वाले symptom है running nose है सर में दर्द है खासी है sore throat है fever है आप अच्छा नहीं लग रहा और ऐसा कुछ हो रहा है तो घर पे रहो make sure करें कि आपके अंदर जो वाइरस है उसको फैलने मत दो हाथ अच्छे से धुएं खासी करें तो गुरुमाल में करें सारे preventive measures आप follow करिए जो हमने cold वाली वीडियो में बताया दर्द हो रहा है तो hospital जाओ ओविस्सी चीज़े जो भी चीज़ है वो दिकत बढ़ा रही है उसमें आपको ठीक करना बढ़े है the most important thing here is to actually rest give your body time आपके शरीर को समय देना है उस virus के उपर act करने के लिए आपकी immunity अच्छी करने के लिए आपको खूब सारा पानी पीना है पा और बुखार जादा है दर्द जादा है कब जादा तो over counter medications ले सकते हैं उसके बच्चों के लिए बड़ों के लिए घर के अंदर humidifier रखो dry air ना हो कि गला सूख जाए और गले में सुतोर थ्रोट है तो आप चाहे मुलेठी रख लो चाहे स्वालीन रख लो something like that take plenty of rest drink plenty of fluids वो आपका गल ये इस तरह कि बुखार आ रहा है गला खराब हो रहा है cover your mouth sneeze sneeze कर रहे तो टीशू पर करो वो फेक दो and stay at stay at home if you are sick इस तरह से आप viruses को रोक सकते हो Corona viruses के लिए अभी कोई specific antivirus नहीं आया है अभी एक ही CDC ही उसको test कर रहे है तो अगर कोई इंसान बिमार हो रहा है तो ही उसको CDC उसको hospital admit किया जाता है जब उसके धिकत बढ़ रही है दिख रही है तो उसका Corona virus जो नया वाला है 2019 NCOV उसके लिए test किया जाता है CDC को inform करके फिर पता चलता वो positive है कि नहीं है हर एक इंसान उसके लिए test नहीं कर सकता अभी आया नहीं है मार्केट में नंबर दो हर एक को होगा नहीं हर एक को होगा भी अगर यह तो सब बिमार नहीं होते हैं only the people who are already बिमार हैं जिनकी immunity अच्छी नहीं है जिनको already कोई न कोई immunocompromised state है old age है उनके उपर हावी हो रही है और यह बिल्कुल यह समझने वाली बात है कि ऐसे लोग जिनको पहले से बिमारी इतनी जादा है उनको flu भी होता तो वह मर सकते थे ऐसे लोगों की death हो रही है coronavirus है जो अभी तक पकड़ में आया है तो अभी तक इस virus के बारे में information चल रही है पता करनी हम आपको ऐसे वीडियो में और बताते रहेंगे पुराने corona viruses जो है जो पुराने viruses हैं उसके उपर basic जानकारी आप हमारे cold कफ वाले वीडियो में देख सकते हैं और आगे किता information जो भी update है वह आपको आते रहेंगे देखते रहेंगे इस चानल को share करिए इस information को उल्टे सीरे वीडियो पर भरोसा मत करिए thank you so much for watching stay connected stay healthy